Hello everyone, welcome back to the Sportsbaazi show. मेरा नाम है जय शर्मा, मेरे साथ है ऋतिक कपूर और आज हम बात करने वाले हैं IPL के मैच नंबर 53 की, जो कि है Punjab Kings versus Chennai Super Kings. और ये मैच हो रहा है धर्मशाला के स्टेडियम में, यानी कि मजा आएगा, अ मैच विद अ व्यू। तो ऋतिक, क्या कहेंगे आज के मैच के बारे में?
मैच विद अ व्यू, बिल्कुल सही कहा आपने। और व्यू तो होगा ही होगा, साथ में कैमरामैन भी व्यू दिखाते हैं।
हम्म, हाँ हाँ, वादियों का।
वादियों का <laughs> वादियों की तो बात कर रहा हूँ बिल्कुल।
नहीं नहीं, वादियों का ऑब्वियसली ऑब्वियसली।
और Sportsbaazi के शो में हम यही बातें करेंगे, हम हम वादियों के बारे में भी बात करेंगे और बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे।
तो अब सबसे पहले बात करते हैं लीग ऑफ द डे की। और Hrithik, league of the day में क्या बताना चाहेंगे आप?
सबसे पहले पिच रिपोर्ट। तो pitch report Dharamshala cricket stadium HPCA की कुछ ऐसी रहेगी कि तेज गेंदबाजों को शुरुआत में नई गेंद से तो मदद मिलेगी क्योंकि हवाएं चलेंगी ठंडी ठंडी, और फिर उसके बाद बैट्समैन अगर सेटल हो जाए तो उसके लिए भी मदद है क्योंकि वर्ल्ड कप में ये पिच और आउटफील्ड की अगर आप पूरा स्टेडियम की बात करें तो रेनोवेट हुआ था, रिले हुआ था पिच दोबारा से, तो काफी बदलाव आया। बैटिंग के लिए सेटल होने के बाद यहाँ पर मदद रहती है। एवरेज फर्स्ट इनिंग्स स्कोर 152 के आसपास रहेगा।
यानी कि गेंदबाजों को भी मदद मिलेगी और बल्लेबाजों को भी मदद मिलेगी, जो कि नहीं देखा गया इस IPL में, जो कि अच्छी बात है। और देखना हो कितनी मदद मिलती है एग्जैक्टली। और अब बात करें ऋतिक अगर हेड टू हेड की, तो वो क्या कहता है?
हेड टू हेड दोनों टीमों के बीच में यानी मैचेस जो हुए हैं वो हैं 29, जिसमें से पंजाब किंग्स ने अपने नाम करें 14 मैचेस और सीएसके ने 15 मैचेस अपने नाम करें।
ओके, काफी कांटे की टक्कर रही है और रिसेंटली सीएसके के ऊपर दबाव जो है वो ज्यादा रहा है पंजाब का, तो पंजाब की टीम के पास थोड़ा सा कॉन्फिडेंस होगा ज्यादा, लेकिन सीएसके की टीम है, उनको कोई टेंशन नहीं है, वो जीत जाएंगे, उनको पता है कि हमें क्या करना है। तो देखना होगा क्या होता है एग्जैक्टली। और उसके साथ साथ ऋतिक, अगर हम बात करें यहाँ पर क्लासिक फैंटेसी टीम की, तो कौन सी क्लासिक फैंटेसी टीम देने वाले हो और कौन सी लीग के लिए देने वाले हो आज?
हाँ बिल्कुल, मैं बताता हूँ। पहले क्लासिक फैंटेसी टीम बता देता हूँ PBKS vs CSK मुकाबले की, फिर इसके बाद मस्सी लीग बताता हूँ।
जी,
विकेट कीपर्स में जॉनी बेयरस्टो, प्रभसिमरन सिंह, बैटर्स में शशांक सिंह, रिली रूसो, शिवम दुबे और ऋतुराज गायकवाड़, ऑलराउंडर्स में सैम करन, रविंद्र जडेजा, मोइन अली, बॉलर्स में कगिसो रबाडा और मथीशा पथिराना। वाइस कैप्टन रहेंगे सैम करन और कैप्टन रहेंगे ऋतुराज गायकवाड़। तो क्लासिक फैंटेसी तो हो गई, पर लेकिन जय अपने ये जो लीग के बारे में बताने जा रहा हूँ आपने सुनी अभी तक?
कौन सी?
डिपॉजिटर्स फ्री रोल लीग।
अरे ये वही लीग है ना जिसमें जीरो इन्वेस्टमेंट पे रिटर्न्स मिल जाते हैं।
इन्वेस्टमेंट कुछ नहीं है भाई, कुछ भी नहीं है।
कुछ भी नहीं है। क्या बात कर रहे हो, क्या है जरा बताओ हमारी ऑडियंस।
मैं बताता हूँ, इन्वेस्टमेंट तो कुछ भी नहीं है, पर लेकिन साथ ही साथ अगर आपने पिछले 30 दिनों में 500 रुपीस डिपॉजिट करे होंगे ना, तो फ्री टिकट मिल जाएगा लीग का।
मैंने किया।
और यही नहीं, अभी और सुनिए, और सुनने के लिए बचा यह है कि जो लीग है, अगर मान लीजिए वहां पर आ जाती फर्स्ट पोजीशन और जीत जाते हो तो 2500 कैश बोनस प्राइस।
हम्म हम्म हम्म। और क्या चाहिए, मतलब बिना किसी इन्वेस्टमेंट के, आपको बस वो टीम लगानी है और आपको रिटर्न में ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ अगर मिल जाए तो भाई मज़े ही मज़े हैं, ऑब्वियसली बात है।
मजे ही मजे भाई।
तो देखना, लगाना, और हम भी लगाएंगे साथ में टीम। तो उसके साथ साथ अब आगे चलते हैं मार्केट्स ऑफ द डे की तरफ कि कौन सी है मार्केट जिनके ऊपर आप खेल सकते हैं लाइव ऑन स्टैट्स प्रो। तो सबसे पहले अगर आप बात करें स्टैट्स प्रो पे खेलना कैसे और क्या-क्या क्वेश्चंस रहते हैं या मार्केट्स रहती हैं और किन पे आपको इन्वेस्ट करना कैसे, सब मैं बताता हूँ। तो स्टैट्स प्रो पे खेलना कैसे है ये आपको बताते हैं। Sportsbaazi के ऐप पे जाके स्टैट्स प्रो पे जाना और इस मैच के ऊपर क्लिक करना और सबसे पहली जो मार्केट या क्वेश्चन जो आएगा वो होगा Punjab will win the T twenty match against Chennai. अगर आपको लगता है कि पंजाब की टीम जीत जाएगी तो यस, और अगर आपको लगता है चेन्नई की टीम जीत जाएगी, आपका दिल दिमाग और डेटा का एनालिसिस ये कहता है कि चेन्नई विल विन, तो आप यहाँ पे जाके नो पे इन्वेस्ट कर सकते हैं और रिटर्न्स पा सकते हैं रियल कैश के तौर पे, अगर आपका ओपिनियन एकदम सही होता है तो। उसके बाद सेकंड जो क्वेश्चन है यहाँ पर है कि toss winning team will opt to bat first. और ऋतिक बता ही रहे थे पिच रिपोर्ट के टाइम पे कि बल्लेबाजों के लिए बहुत अच्छी रहेगी और पहले बल्लेबाजी करना थोड़ा सा फायदेमंद हो सकता है। तो पॉसिबिलिटी काफी ज्यादा है यहाँ पर कि भाई पहले वाली टीम जो टॉस जीतेगी वो पहले बल्लेबाजी ले और उसके बाद बाद में उसको डिफेंड करने जाए। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे येस कर सकते हैं आप। अगर अदरवाइज आपका अगर कुछ और ओपिनियन है तो आप नो पे जाके इन्वेस्ट कर सकते हैं और पा सकते हैं रिटर्न्स अगर आपका सही होती है प्रेडिक्शन तो। तो मार्केट्स ऑफ द डे की बात हो गई। अब चलते हैं कि कौन-कौन से प्लेयर्स हैं जिनके ऊपर आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा दाव खेल सकते हैं या स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं उनके। तो टॉप थ्री पिक्स हमारी तरफ से कौन से हैं वो स्टॉक्स? सबसे पहले होंगे ऋतुराज गायकवाड़, बिकॉज ऑब्वियसली बात है जिस तरह से वो रन्स बना रहे हैं तो लेना बनता है उनको, और आप लॉन्ग पे जाके इन्वेस्ट कर सकते हैं उनके स्टॉक पर, क्योंकि आपको रिटर्न्स तो वो देंगे। फॉर्म बहुत बेहतरीन चल रही है, लेकिन टी ट्वेंटी स्क्वाड में फिर भी जगह नहीं मिली है, तो ये थोड़ा दुख है मेरे को। और उसके साथ साथ यहाँ पे अगर बात करें हम दूसरे पिक की तो वो रहेंगे शिवम दुबे। इनको मिल गई थी जगह, और क्यों मिली थी? क्योंकि परफॉर्म बहुत जबरदस्त कर रहे हैं और इसलिए लॉन्ग पे जाकर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं इनके स्टॉक पर। और तीसरे प्लेयर होंगे प्रभसिमरन सिंह। प्रभसिमरन सिंह की फॉर्म इतनी अच्छी रही नहीं है और इस सीजन में इतना कुछ खासा प्रदर्शन नहीं किया है। थोड़े बहुत स्टार्ट्स मिलते हैं बट एक्चुअली उनको बहुत बड़ा कन्वर्जन नहीं मिलता है, इसलिए आप शॉर्ट पे जाके उनके स्टॉक पे इन्वेस्ट कर सकते हैं, आपको रिटर्न्स मिल जाएंगे। तो ये सब तो बातें हो गई markets of the day, stocks of the day. अब चलते हैं गिव अवे की तरफ और ऋतिक बताएंगे कि गिव अवे क्या है आज का।
तो गिव अवे है जय कि धर्मशाला के मैदान पर अगर हमारे दर्शक बता दें सही सही कि पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम, चाहे सीएसके हो चाहे पंजाब किंग्स, दोनों में से कोई भी जो पहले बल्लेबाजी करेगा वो कितने रन लगा देगी बोर्ड पर पहली इनिंग में, तो उनको मिलेगा इनाम।
ओके, क्या इनाम?
इनाम उनको मिलेगा, या जो पहले टॉप फाइव प्रेडिक्टर्स होंगे उसमें से जो एक सही होगा उनको जो इनाम में मिलेगा वो मिलेंगे rupees five hundred cash bonus prize और Sportsbaazi की तरफ से एक मर्चेंडाइज भी।
क्या बात है यार, फिर देर किस बात की है, कमेंट सेक्शन भर दो अपनी प्रेडिक्शंस के साथ, और जिसकी प्रेडिक्शन एकदम क्लोजेस्ट और एकदम सही होगी उसको, जैसे ऋतिक ने बताया कि गिव अवेज मिलने वाले हैं और काफी सारा अच्छा प्राइस मिलने वाला है, तो देर मत करना, कमेंट सेक्शन भरते रहना। और उसके साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, बिकॉज सारी इन्फॉर्मेशन आफ्टर द टॉस जो भी होती है वहां पर आपको अवेलेबल रहती है। कुछ भी चेंज हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, सब अपडेट्स वहां मिलती हैं। और उसके साथ साथ हमारा जो सोशल मीडिया हैंडल है उसको भी फॉलो करना, उसको भी लाइक करना फेसबुक पर, और उसके साथ साथ यूट्यूब पे जहाँ पे आप ये वीडियो देख रहे हो उसको जरा सब्सक्राइब कर देना, ताकि जब भी हम वीडियो लेकर आए तो आप तक पहुंच जाए। Thank you so much for watching the Sportsbaazi show and keep smiling. Thank you.